हाय फ्रेंड्स, RASOI VIBHA के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे गाजर का हलवा की रेसिपी। आज से आप रोज हलवा बनाएँगे, बिना घी से पीटे, बिना कोई तामझाम के इस हलवे को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। अब यहाँ पे गाजर का हलवा बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम गाजर और यहाँ पे गाजर को छीलकर पानी से अच्छे से धोकर ले लिया है। तो सबसे पहले गाजर को हम दो टुकड़ों में कट कर लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। तो यहाँ पे सारे गाजर को इसी तरीके से दो टुकड़ों में कट करके तैयार कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हमने सारे गाजर को कट करके तैयार कर लिया है। तो गाजर को ऐसा ही काट कर तैयार कर लेना है क्योंकि इन्हें बॉईल करना है। तो अब इन्हें हम साइड में रखेंगे। अब यहाँ पे लेंगे एक कुकर और इस कुकर में सारे गाजर को डाल देंगे। बहुत कम समय में बन जाने वाला ये गाजर का हलवा है। बिना कोई झंझट के इस हलवे को आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए अब इसी के साथ इसमें हम दो कप दूध ऐड करेंगे और ये एम एल से 500 एम एल है और ये बॉईल किया हुआ दूध है। तो यहाँ पे इस गाजर को आप दूध के जगह पानी में भी उबाल सकते हैं, पर इसे दूध में आप जब उबालेंगे तो इसका हलवा बेहद स्वादिष्ट बनेगा। तो यहाँ पे अब इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और चलते हैं गैस के तरफ। तो सबसे पहले हम गैस को जला लेंगे। तो चलिए अब हम इस कुकर को चढ़ा देंगे गैस के ऊपर। अब तीन सीटी आने तक इन्हें अच्छे से पका लेना है। तो चलिए यहाँ पे तीन सीटी आ गया है कुकर में। तो अब हम गैस को बंद करते हैं। तो यहाँ पे कुकर अच्छे से ठंडा हो गया है तो हम ढक्कन को निकाल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे बहुत ही बढ़िया गाजर पककर तैयार हो गई है। ये देखिए मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देती हूँ। बस यहाँ पे गाजर को बहुत अच्छे से पका लेना है। तो चलिए यहाँ पे गाजर जो है बहुत ही बढ़िया पककर तैयार हो गए हैं। तो अब इन्हें हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे गाजर को इस मिक्सी के जार में डाल लिया है। तो बिना दूध डाले ही इन्हें थोड़ा दरदरा सा ग्राइंड कर लेना है। अब यहाँ पे जो गाजर उबालने के लिए हमने दूध इस्तेमाल किया था कुकर में, यहाँ पे आधा दूध बच गया है, तो इसे आप पी सकते हैं या फिर हलवा वगैरह बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने गाजर को दरदरा सा ग्राइंड करके तैयार कर लिया है। तो चलते हैं गैस के तरफ। अब यहाँ पे पैन अच्छे से गर्म है तो इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी और कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, आलमंड्स, काजू और किशमिश, और इन्हें थोड़ा सा ब्राउन कलर आने तक इसमें अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं इस हलवे में दूध का इस्तेमाल नहीं करूँगी, सिर्फ गाजर उबालने के लिए ही मैंने इसमें दूध इस्तेमाल किया है, पर इस हलवे में हम दूध इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो चलिए यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से भून गए हैं। तो अब इसमें हम 200 ग्राम खोआ डालेंगे। खोआ की क्वांटिटी आप यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, पर 500 ग्राम गाजर में 200 ग्राम और 250 ग्राम खोआ डालेंगे तो आपका हलवा स्वादिष्ट और परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पे खोआ को तीन मिनट के लिए इसमें अच्छे से भून लिया है। तो चलिए अब इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे अपना ग्राइंड किया हुआ गाजर।
अब इन्हें इसमें अच्छे से मिलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। अब सारी चीज़ों को भूनते समय गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। तो चलिए यहाँ पे गाजर को हमने अच्छे से इसमें भून लिया है। अब इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम चीनी। अब इन्हें भी इसमें अच्छे से मिला लेना है। अब मिलाने के बाद इन्हें तब तक पकाना है जब तक ये काफ़ी गाढ़ा ना हो जाए और इन्हें ऐसे ही लगातार चलाते हुए इसमें पकाना है। जितना अच्छे से आप इन्हें भूनेंगे, आपका हलवा उतना ही स्वादिष्ट बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हलवे को हमने बहुत अच्छे से भूनकर तैयार कर लिया है। बिल्कुल ऐसा ही इनको गाढ़ा कर लेना है भूनकर। तो चलिए अब लास्ट में हम डालेंगे इलायची पाउडर। अब इलायची पाउडर को अच्छे से मिलाने के बाद हम गैस को बंद करते हैं। यहाँ पे आपका बहुत ही शानदार गाजर का हलवा बनके तैयार हो गया है। इस गाजर के हलवे को आप बिना कोई झंझट के बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। एक बार इस हलवे को आप बनाकर खा लेंगे तो हमेशा से आप यही हलवा बनाकर खाएँगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो है ना बनाना आसान? आज से आप हमेशा यही हलवा बनाना पसंद करेंगे। जितना बनाना आसान है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और इन्हें आप एक हफ़्ते तक स्टोर करके खा सकते हैं। तो अब इन्हें हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। मुझे यकीन है कि आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय.